बनुसरातन धर्म कीजै श्री राम कृष्णा भगवान कीजै श्री शंकर भगवान कीजै श्री रक्ष्मी नारायर भगवान कीजै जग्नमे मैया कीजै सद्गुद तेमु राम महराज कीजै सद्गुद सर्वारन महराज कीजै सद्गुद शंती प्रकाश महराज कीजै सद्गुद हरिरास राम महराज कीजै सर्वसंतन कीजै प्रेम्प्रकाश मंदर कीजै अम्राप्र दर्वार आसा वजल बाठ कर काश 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 गुरू मुझको अपना नामदान दे कर ले पूरन काश गुरू कर काश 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 गुरू हर दम मुझको उची मत दे राम नाम में पूरन रत दे निर्मल संतों की संगत दे मया करे महराज गुरू कर काश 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 गुरू कर काश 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 गुरू मन मेरा हरी नाम धियावे मुख मेरा हरी के गुन गावे उध में हरी का भाणा भावे कर किर पाय आज गुरू कर काश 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 गुरू कर काश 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 गुरू भोग विशय से करे निराला, सत गुर देवो प्रेम पियाला, फिर जैवे कर ज्ञान उजाला, दे आतम सव राज गुरू कर काज, काज, काज गुरू कहिते उंगुर कर ना धारी, सुन लीजे यह विनय हमारी, आदि अन्त मठ कर रखवारी जाखो में दी लाज गुरू कर काज, काज, काज गुरू कर काज, काज, काज गुरू कर काज, काज, काज गुरू मुझको अपना नाम दान दे कर ले पूरण काज गुरू गुर्देव के पावन चर्णों में इस वजन में प्राथना की गई है कि मेरे कार्य पूर्ण करो सबसे बड़ा कार्य है बंदनों की निवर्ति, मोक्ष की प्राथि इसे बड़ा कोई कार्य नहीं जो मनश्र शरीर में संपनो तो गुर्देव किरपा करके नाम का दान देके और नाम जपने की मन के अंदर लगन शिर्दा दे करके मेरे कार्य पूर्ण करो हर दम मुझे को उंची मत दे राम नाम में पूरण रत दे मेरी बुद्धी श्रेष्ट हो श्रेष्ट बुद्धी कार्य जो संसार के चिंतन से विरत होकर इश्वर के चिंतन में लग जाए नाम में पूर्ण मेरी श्रदा हो निर्मन संतों की संगत दे जो संत महापृष निर्मल अंतर करणवाले हैं उनकी सत्संग उनका संगत उनका सानिध्य मुझे प्राप्त हो ऐसी मेरे उपर मया दया कृपा करो मन मेरा हरी नाम ध्यावे ऐसी कृपा करें कि मेरा मन नाम सुमरण में मगन हो जाए मुख मेरा हरी के गुनगावे मुखारविंद से प्रभु नाम का सुमरण कीर्टन होता रहे बुद्य में हर का भाणा भावे जो परमातमा बनाए उसमें हमेशा मैं प्रसंद रहूं कर किरपा यह आज गुरु आज किरपा करें भोग विशय से करे नराला सत्गुर देवो प्रेम प्याला मन भोग विशयों से विरत होकर प्रभु प्रेम में मगन हो जाए प्रभु प्रेम के प्याले की खुमारी मन में चड़ी रहे हिर्दे में कर ज्ञानों जाला हिर्दे में ज्ञान का प्रकाश हो अज्ञान का अंधकार दूर हो अपने आत्म सरुप का ज्ञान मैं प्राप्त करूँ कहे टेऊं गुर करणा धारी सुन लीजे यह विन्य हमारी आप करणा के सागर हैं किरपा करने वाले हैं अंत मध्य कर रखवारी, शुरुवात में भी आपका सहरा, मध्य में भी आपका अश्रे और अंत में भी आप ही का मुझे सहरा है। अमरापुरबाणी पड़तुं प्रेमी प्रेमसा पाई सुमत संतोश एख्यमियाजी खाणी भर्यल जह में भावजी रस्वारूहानी वचन हंडाये पाई पद पूरण निर्बानी अंग संग थे साणी हरहंद तोसा सत्गुरू महमा आवे अंत सत्गुरते मुरामजी महमा आवे अंत ठायो जग कल्यानले प्रेम प्रकाशी पंथ अनभे पाणिय सारचो प्रेम प्रकाशी ग्रंथ पाई सगे नपार को महमा आवे अंत भगतनले भगवन्त आयो मानश रूप में सत्गुरते मुराम के है उपकार अनन्त दियामुलक जगत को श्री प्रेम प्रकाशी ग्रंथ दूबत जीव अपार है भवसंद है बेंत सेत बनाया ताहे पर प्रेम प्रकाशी ग्रंथ सदवारी जाऊं सदावारी पर बलहार जिसवारी पर बैठ के ग्रंथ रचा सुखकार वारी मर्थल जानिये वारी अम्रत धार वारी पर वारी बनी ग्रंथ हुआ साकार सागर मंथन से मिला अम्रत घट सुखराश उरमंथन से प्रगटिया ग्रंथ प्रेम प्रकाश अंध तमस का दीप लओ जों करती है लाश अंतर तम में दीप सम वाणी करे प्रकाश पंथ आप का अमर है और अमर है धाम ग्रंथ आप का अमर है धन बुर्टे उराम अमरा पुर्वानी दो ब्रह्म दर्शनी जान कविता चंद दोहा वली पांच रतन प्रधान पांच रतन मिलकर बना ग्रंथ प्रेम प्रकाश पठन मनन से होता है पंच कलेश विनाश सत्नाम चाकी प्रेम प्रकाश ग्रंथ की अमरत मै महमा मै आनंद मै करुणा वर्षनी ब्रह्म अमरत वर्षनी अंतर द्रिष्टी उनमेशनी सर्वव्याधी विनाशनी भावपाश विमोचनी कल्यान कारी ये वानी है प्रेम प्रकाश ग्रंथ में सिंधी अमरापुरवाणी ब्रह्म दर्षनी कवितावली चन्दावली और द्वावली पांच रतन है और इनका अनुवाद सरल अर्थ भाव अर्थ इस श्रंखला में किया जा रहा है तो प्रेमी गण उस वाणी का अर्थ समझ कर वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ति करे अनंद अधुपद रहस्य से भरी वही गुरु माराजी की वाणी है कहीं पे सरल है तो कहीं पे उलट बासियां रहस्यमई वचन इस वाणी में भरेवे हैं तो उनका भावार्थ इस श्रंखला के द्वारा प्रस्तत किया जा रहा है पढ़के समझ के मनन करके उनका लाब प्राप्त करके अपने जीवन को हम सफल बना रहा है